नमस्कार, मैं हूं प्रियंका। shankhanaad Hindi समाचार में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर।
महाराष्ट्र में चुनाव से पहले बना तीसरा मोर्चा, प्रकाश आंबेडकर ने तैयार किया फॉर्मूला, आदिवासी पार्टी के साथ किया गठबंधन, आदिवासियों के लिए महाराष्ट्र में 24 जगह आरक्षित। महाराष्ट्र में इस साल के अंत तक विधानसभा चुनाव होने की उम्मीद है। चुनाव से पहले महाराष्ट्र का सियासी पारा हाई है। लोकसभा चुनाव में महाविकास अघाड़ी से गठबंधन पर बात नहीं बनने के बाद VBA ने अकेले चुनाव लड़ा था, लेकिन आगामी विधानसभा को लेकर प्रकाश आंबेडकर ने अब तीसरे मोर्चे का ऐलान कर दिया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान प्रकाश आंबेडकर ने बताया कि महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए आदिवासियों के अलग-अलग संगठनों ने मिलकर तीसरा मोर्चा बनाने की पहल की है। इनके नाम वंचित बहुजन आघाडी, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी, आदिवासी गोड़ गवारी, आदिवासी माना समाज, आदिवासी जमात संघ, आदिवासी विद्यार्थी कृति समिति, भारत आदिवासी पार्टी, एकलव्य आघाडी, आदिवासी एकता परिषद और जयेश संगठन हैं। आंबेडकर ने आगे बताया कि आदिवासियों के लिए महाराष्ट्र में 24 जगह आरक्षित हैं। ट्राइबल प्लान में ये क्षेत्र आते हैं। नॉन ट्राइबल प्लान में भी ये आदिवासी रहते हैं। विदर्भ, जलगांव, खानदेश के आदिवासी, पालघर, इगतपुरी, करजत के आदिवासी और कोंकण के आदिवासी अलग दिशा में चल रहे हैं। नागपुर में बैठक हुई और तय हुआ कि एक साथ एक मंच पर आदिवासी संगठन आएंगे। आज आदिवासी संगठन की मुंबई में बैठक हुई और आज ऐलान कर रहे हैं।
आज के हिंदी समाचार में बस इतना ही। फिर मिलेंगे देश भर में घटित अहम खबरों के साथ।